चीन के झांसे में पड़ा देश श्रीलंका हो गया है पूरी तरह बर्बाद। भारत के अलावा कोई भी देश मदद को नहीं है तैयार। राजपक्षे परिवार को जिंदा नहीं छोड़ना चाहती है जनता। दोस्तों, भारत का पड़ोसी देश श्रीलंका गंभीर आर्थिक संकट का सामना कर रहा है। हालात ये हैं कि अब परेशान देश की जनता अपने नेताओं के जान के पीछे पड़ गई है और देश के नेता किसी तरह अपनी जान बचाकर देश से भाग रहे हैं। देश की जनता अनाज और एलपीजी जैसे चीज़ों की किल्लत का सामना कर रही है। महँगाई भयानक तरीके से बढ़ गई है। सबसे बड़ी दिक्कत ये हो गई है कि श्रीलंका की भारत के अलावा किसी देश ने मदद नहीं की। कुछ समय पहले तक श्रीलंका चीन के इशारे पर नाच रहा था। भारत को लगातार उसके द्वारा अवॉइड किया जा रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसे भारत की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। श्रीलंका के स्वार्थी नेता चीन के फेंके गए चंद सिक्कों के लालच में देश के हितों का नुकसान कर रहे थे और जल्दी ही उसे अपनी औकात का पता चल गया। आखिर मुश्किल वक्त में चीन ने श्रीलंका का खूब फायदा उठाया और श्रीलंका के हम्बनटोटा बंदरगाह पर चीन ने कब्जा कर लिया है। चीन ने एक सोची समझी रणनीति के तहत श्रीलंका को बर्बाद किया है। चीन की यह साजिश थी कि जब श्रीलंका आर्थिक संकट में फंस जाएगा तो वो जो चाहेगा श्रीलंका के नेताओं से करवाएगा। उसने लालच देकर श्रीलंकाई नेताओं को खूब कर्ज दिया। श्रीलंका के नेता अपने निजी स्वार्थ के लिए चीन से कर्ज लेते रहे। श्रीलंका के ऊपर अकेले चीन का ही फाइव बिलियन डॉलर से ज़्यादा का कर्ज है। वहीं श्रीलंका ने भारत और जापान जैसे देशों के अलावा आईएमएफ जैसे संस्थाओं से भी लोन लिया है। चीन के गोद में खेलने की महिंद्रा राजपक्षे की नीति ने देश को दिवालिया बना दिया है। महिंद्रा राजपक्षे ने जब शी जिनपिंग से कर्ज के जाल में छूट देने की मांग की तो किसी भी तरह की छूट देने से चीन ने साफ इनकार कर दिया। देश की जनता को महिंद्रा राजपक्षे की इस बेईमानी का पता चल गया और वो राजपक्षे परिवार के खिलाफ हिंसक प्रदर्शन पर उतर आए। श्रीलंका की हालात देखकर भारत के विपक्षी दल देश के अंदर इस तरह की हवा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि जल्द ही भारत के हालात भी श्रीलंका की तरह होने वाले हैं। इस आशंका में कितनी सच्चाई है उसे जानने के लिए पूरी सच्चाई को जानना और विदेश मंत्री एस जयशंकर के उस बयान को सुनना जरूरी है जो हम आगे वीडियो में आपको बताने वाले हैं। श्रीलंका की बर्बादी के लिए किसने रची भयानक साजिश? तो दोस्तों, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर श्रीलंका के हालात इतने खराब कैसे हुए, कैसे चीन ने श्रीलंका को अपने जाल में फंसाया, क्या भारत भी उसी दिशा में आगे बढ़ रहा है?
दोस्तों, श्रीलंका की बर्बादी में सबसे बड़ा हाथ चीन का है। चीन के कर्ज के मकड़जाल में फंसकर बर्बाद हो गया है श्रीलंका। अप्रैल 2021 तक श्रीलंका के ऊपर कुल 35 बिलियन डॉलर का विदेशी कर्ज था। आर्थिक संकटों से घिरे इस छोटे देश के ऊपर इस भारी भरकम विदेशी कर्ज का ब्याज व किस्त चुकाने का भी बोझ है, जिसने हालात को और बिगाड़ दिया। श्रीलंका के ऊपर अकेले चीन का ही 5 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का कर्ज है। श्रीलंका सरकार की गलत आर्थिक नीतियां इन सब के लिए जिम्मेदार हैं। श्रीलंका ने अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बजाय चीन से कहीं ज़्यादा कर्ज लिया। आलम यह है कि श्रीलंका पर कर्ज उसकी जीडीपी का लगभग 125 फीसदी हो गया है। इस बीच श्रीलंका की मुद्रा का अवमूल्यन भी 80 फीसदी तक हुआ है। इसके अलावा ऑर्गेनिक फार्मिंग के फेर में पड़ चीन से खाद लेना भी श्रीलंका के लिए एक गलत कदम साबित हुआ। चीन के फेर में रातों रात जैविक खाद के शत प्रतिशत इस्तेमाल की नीति ने श्रीलंका में खाद्य उत्पादन को बुरी तरह से प्रभावित किया। महंगाई और खेती के नए तरीके की वजह से खेती करने वाली एक बड़ी आबादी ने इससे दूरी बना ली। एक अनुमान के मुताबिक इसके चलते श्रीलंका का कृषि उत्पादन आधा हो गया। इसका असर यह हुआ कि देश में चावल और चीनी की भी किल्लत हो गई। इन सब के ऊपर जमाखोरी ने समस्या को और विकराल बना दिया। हालात पर काबू पाने के लिए श्रीलंका के राष्ट्रपति ने बढ़ती खाद्य कीमतों, मुद्रा का लगातार अवमूल्यन और तेजी से घटते विदेशी मुद्रा भंडार पर नियंत्रण के लिए देश में एक आर्थिक आपातकाल की घोषणा कर दी। तीन साल पहले श्रीलंका के पास 7.5 बिलियन डॉलर का विदेशी मुद्रा भंडार था। उसी समय वहां नई सरकार का गठन हुआ था। बाद में इसमें तेजी से बदलाव हुआ। जुलाई 2021 में यह घटकर 2.8 बिलियन डॉलर हो गया। वहीं नवंबर आते आते यह और गिरकर 1.58 बिलियन डॉलर के स्तर पर आ गया। आलम यह हो गया है कि श्रीलंका के पास विदेशी कर्ज की किस्तें चुकाने लायक भी विदेशी मुद्रा भंडार नहीं बचा। मई महीने में श्रीलंका के केंद्रीय बैंक के गवर्नर ने कहा था कि उनका देश आर्थिक संकट टालने के लिए कर्ज नहीं चुका रहा है, यानी ये प्री एम्प्टिव डिफॉल्ट है। हालात यहाँ तक खराब हो गए हैं कि श्रीलंकाई सरकार को लोगों के पास विदेशी मुद्रा रखने की लिमिट तय करनी पड़ी। विदेशी मुद्रा भंडार कम होने से श्रीलंकाई रुपए की वैल्यू लगातार कम होती गई। इससे महंगाई ने विकराल रूप ले लिया है। साथ ही रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध के कारण पेट्रोल डीजल के दाम ने श्रीलंका में महंगाई को चरम पर पहुंचाने का काम किया। इस बीच श्रीलंकाई रुपया मूल्य में लगभग 80 फीसदी कमजोर हो गया है और इस वक्त एक डॉलर के मुकाबले श्रीलंकन करेंसी की वैल्यू 360 को पार कर चुकी है। लिहाजा श्रीलंका के लिए सामान खरीदना और भी ज़्यादा महंगा हो चुका है। क्या भारत भी गंभीर आर्थिक संकट की ओर बढ़ रहा है? दोस्तों, विदेश मंत्री ने कहा कि श्रीलंका को लेकर कई गलत तुलनाएं की जा रही हैं। कुछ लोग पूछ रहे हैं कि क्या ऐसे हालात भारत में भी आ सकते हैं। जयशंकर ने कहा, यह एक काफ़ी गलत तुलना है। अगर भारतीय रिजर्व बैंक से मार्च 2022 तक के आंकड़े देखें तो पता चलता है कि भारत पर करीब छह सौ बीस सात अरब डॉलर का विदेशी कर्ज है। पिछले साल यह 570 अरब डॉलर था, यानी एक साल में भारत का कर्ज करीब सैंतालीस दशमलव एक अरब डॉलर बढ़ा है। इसका मतलब हुआ कि जितना कुल कर्ज श्रीलंका पर है, लगभग उतना तो भारत पर सिर्फ एक साल में बढ़ गया है। अगर थोड़ा पुराने आंकड़ों को देखें तो मार्च 2018 में यह पाँच सौ उनतीस दशमलव सात अरब डॉलर था, जो मार्च 2019 तक बढ़कर पाँच सौ तिरालीस अरब डॉलर हो गया। वहीं मार्च 2020 तक भारत का विदेशी कर्ज पाँच सौ अंठावन दशमलव पाँच अरब डॉलर हो गया। तो क्या हम कर्ज के दलदल में धंसते जा रहे हैं या तस्वीर कुछ और ही है? क्या भारत का हाल भी श्रीलंका जैसे होने वाला है? श्रीलंका पर इक्यावन अरब डॉलर का विदेशी कर्ज है, जबकि सिर्फ एक साल में भारत का कर्ज सैंतालीस दशमलव एक अरब डॉलर बढ़ा है। ये देखकर भले ही आपको लग रहा हो कि भारत की हालत खस्ता हो रही है, लेकिन असल तस्वीर इससे बिल्कुल अलग है। मार्च 2020 में भारत के कर्ज का जीडीपी से अनुपात करीब बीस दशमलव छः फीसदी था, जो मार्च 2021 में बढ़कर इक्कीस दशमलव एक फीसदी हो गया है। हालांकि मार्च 2022 में यह अनुपात घटकर उन्नीस दशमलव नौ फीसदी रह गया है, जबकि कर्ज सैंतालीस दशमलव एक अरब डॉलर बढ़ा है। कर्ज का जीडीपी से रेशियो जितना कम होगा, एक देश कर्ज को चुकाने में उतना ही अधिक सक्षम होगा। श्रीलंका का यह रेशियो बहुत अधिक बढ़ गया है, जिसके चलते वह कर्ज डिफॉल्ट कर गया है। श्रीलंका लंबे समय से कर्ज के जाल में फंसा हुआ था। 2018 में ही श्रीलंका का कर्ज से जीडीपी का अनुपात इक्यानवे फीसदी था। 2021 तक यह बढ़कर एक सौ उन्नीस फीसदी पर पहुंच गया। 2014 के दौरान ही श्रीलंका का कर्ज से जीडीपी का अनुपात 30 फीसदी के करीब पहुंच चुका था। विश्व बैंक की एक स्टडी के अनुसार श्रीलंका जैसे विकासशील देशों के लिए कर्ज से जीडीपी का अनुपात करीब पैंसठ फीसद से अधिक नहीं होना चाहिए। इससे ऊपर बढ़ने का मतलब है कि हर एक पॉइंट वृद्धि से देश की जीडीपी पर उल्टा असर पड़ेगा। वहीं कर्ज की बात करें तो अमेरिका पर तीस हजार चार सौ अरब डॉलर का कर्ज है, चीन पर तेरह हजार अरब डॉलर, यूके पर नौ हजार बीस अरब डॉलर और फ्रांस पर सात हजार तीन सौ बीस अरब डॉलर है। वहीं अगर कर्ज से जीडीपी का अनुपात देखें तो अमेरिका में यह एक सौ एक फीसदी, यूके में तीन सौ सत्रह फीसदी और फ्रांस में दो सौ छप्पन फीसदी है। इसकी तुलना में भारत पर कर्ज 620 अरब डॉलर है और कर्ज से जीडीपी का अनुपात उन्नीस दशमलव नौ फीसदी है, यानी भारत बहुत ही बेहतर स्थिति में है और श्रीलंका जैसे हाल भारत के बिल्कुल नहीं होने वाले।